नमस्कार मेरे प्यारे मित्रों, स्वागत है आज की एक नई वीडियो में। दोस्तों आज की इस वीडियो से हम अनिवार्य संस्कृत class 10 स्टार्ट कर चुके हैं। जी हाँ दोस्तों, कक्षा 10 की अनिवार्य संस्कृत शुरू कर चुके हैं और आज की इस वीडियो में हम आपको वाराणसी चैप्टर को पढ़ाने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, वाराणसी चैप्टर को एकदम बेहतर तरीके से एक्सप्लेन करने वाले हैं। तो चलिए बिना देरी किए हुए वीडियो को शुरू करते हैं। बस अंत तक जुड़े रहें, एक एक चीज़ आपको मक्खन हो जाएगी, ठीक है ना। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पर देखो, एक एक शब्द को बस ध्यान से देखिएगा। वाराणसी को ही बनारस कहा जाता है। जी हाँ दोस्तों, वाराणसी को ही हम लोग बनारस कहते हैं, ठीक है ना। चलो देखो, वाराणसी सुविख्याता प्राचीना नगरी, वाराणसी सुविख्याता प्राचीना नगरी, वाराणसी सुविख्यात, सुविख्यात मतलब सुप्रसिद्ध, ठीक है ना, प्रसिद्ध या विख्यात कह लो, एक ही चीज़ है। वाराणसी सुप्रसिद्ध प्राचीना मतलब प्राचीन, नगरी मतलब नगरी है। वाराणसी सुप्रसिद्ध प्राचीन नगरी है। इयम मतलब यह, विमल सलिल तरंगायाह, विमल सलिल तरंगायाह मतलब विमल मतलब साफ सुथरी, ठीक है ना। सलिल तरंगायाह, यह विमल सलिल साफ सुथरे, ठीक है ना। विमल सलिल का मतलब साफ सुथरे, तरंगायाह मतलब तरंगों वाली, ठीक है ना, तरंगों वाली, गंगायाह मतलब गंगा के कूले मतलब तट पर, स्थिता माने स्थित है। यह साफ सुथरी तरंगों वाली गंगा नदी के तट पर स्थित है। तो कहाँ पर स्थित है? वाराणसी गंगा नदी के तट पर। कूले मतलब तट पर या किनारे पर, स्थिता मतलब स्थित है। अस्याह घट्टा नाम वलयाकृति, अस्याह मतलब इसके, घट्टा नाम मतलब घाटों की, ठीक है ना, घाटों की वलयाकृति। वलयाकृति मतलब देखो इसका संधि विच्छेद करेंगे तो ये होगा वलय प्लस आकृति। वलय मतलब होता है गोलाकार रिंग, ठीक है ना, इस तरीके से वलयाकृति, इसके घाटों की वलयाकृति यानी वलय के जैसे आकृति, वलयाकार पंक्तियां, पंक्तियां मतलब पंक्ति, इसके घाटों की वलयाकार पंक्ति धौलायाम चंद्रिकायाम बहुराजते। धौलायाम चंद्रिकायाम मतलब सफ़ेद या स्वच्छ चांदनी में बहुराजते मतलब बहुत सुशोभित होती है। इसके घाटों की वलयाकार पंक्ति सफ़ेद चांदनी में, सफ़ेद चंद्रिका में बहुत ज़्यादा सुशोभित होती है। राजते मतलब सुशोभित होती है, बहु मतलब अत्यधिक, ठीक है ना। अगणिता मतलब असंख्य, पर्यटका मतलब पर्यटक, सुदूरेभ्यः मतलब दूर से, ठीक है ना, सुदूरेभ्यः मतलब बहुत दूर से, देशेभ्यः मतलब देशों से, दूर देशों से, ठीक है ना। नित्यम मतलब प्रतिदिन, अत्र माने यहाँ, आयांति मतलब आते हैं। असंख्यों पर्यटक दूर देशों से प्रतिदिन यहाँ आते हैं। अस्याह घटनांच इसके घाटों की शोभाम मतलब शोभा, विलोक के मतलब देख करके, इमाम मतलब इसकी यानी वाराणसी की, बहु मतलब बहुत अधिक, प्रशंसन्ति मतलब प्रशंसा करते हैं।
तो उम्मीद करता हूँ पहला पैसेज समझ में आया होगा। एक बार फिर से देख लीजिए, वाराणसी सुविख्यात प्राचीन नगरी है। यह स्वच्छ जल की तरंगों वाली गंगा नदी के तट पर स्थित है। इसके घाटों की घुमावदार पंक्तियाँ सफ़ेद चांदनी में बहुत सुशोभित होती हैं। असंख्य पर्यटक दूर देशों से प्रतिदिन यहाँ आते हैं और इसके घाटों की शोभा देखकर इसकी बहुत प्रशंसा करते हैं, ठीक है ना। चलो चलते हैं अगले पैसेज पर। अगला देखो, वाराणस्याम प्राचीन कालादेव गेहे गेहे विद्यायाः दिव्यम ज्योति दोदते। वाराणस्याम मतलब वाराणसी में प्राचीन कालादेव का संधि विच्छेद करेंगे तो प्राचीन कालात एव मतलब प्राचीन काल से ही, गेहे गेहे मतलब घर घर में, विद्यायाः मतलब विद्या की, दिव्य मतलब अलौकिक, ज्योति मतलब प्रकाश, दोदते मतलब प्रकाशित होता रहा है। यानी कि वाराणसी में प्राचीन काल से ही घर घर में विद्या यानी ज्ञान की दिव्य ज्योति प्रकाशित होती रही है। अधुना अपि मतलब आज भी, अत्र माने यहाँ पर, संस्कृत वागधारा मतलब संस्कृत वाणी की, ठीक है ना, संस्कृत वागधारा मतलब संस्कृत वाणी की, सततम माने लगातार, प्रवहति मतलब प्रवाहित होती है। यहाँ पर मतलब आज भी संस्कृत भाषा की धारा यानी संस्कृत भाषा आज भी लगातार प्रवाहित, प्रवहति मतलब संस्कृत भाषा की धारा जो है लगातार प्रवाहित होती रही है, आज भी यहाँ पर प्रवाहित तो हो रही है। प्रवहति का मतलब ही होता है प्रवाहित होती है, ठीक है ना, आज भी। जनांच ज्ञानंच वर्धयति और प्रवाहित हो करके जनानाम मतलब लोगों का, ज्ञानंच मतलब ज्ञान, वर्धयति मने बढ़ाती है, ठीक है ना, समझ में आया। अधुना अपि अत्र मतलब आज भी यहाँ संस्कृत भाषा की धारा प्रवाहित हो करके लोगों का ज्ञान बढ़ाती है, ठीक है ना। अत्र अनेके आचार्याः मतलब यहाँ पर अनेकों आचार्य, मूर्धन्य विद्वान, मूर्धन्याः विद्वांस मतलब मूर्धन्य विद्वान, वैदिक वांगमस्य, वैदिक वांगमस्य मतलब वैदिक साहित्य के, ठीक है ना, वांगमस्य मतलब साहित्य के, अध्ययने अध्यापने मतलब अध्ययन अध्यापन, अध्ययन और अध्यापन में इदानीम निरताः मतलब यहाँ पर लगे रहते हैं, ठीक है ना, अध्ययन और अध्यापन में लगे रहते हैं। न केवलम भारतीय केवल भारतीय ही नहीं, अपितु वैदेशिका मतलब विदेशी लोग भी, गीर्वाणवान्याः मतलब देवताओं की भाषा यानी संस्कृत भाषा के अध्ययनाय मतलब अध्ययन करने के लिए अत्र माने यहाँ पर आगच्छन्ति मतलब आते हैं। देखो गीर्वाणवान्याः कहा गया है संस्कृत भाषा को, गीर्वाण भारती कहा गया है संस्कृत भाषा को, ठीक है ना, यानी कि केवल भारतीय ही नहीं अपितु विदेशी लोग भी संस्कृत भाषा के अध्ययन के लिए यहाँ आते हैं, ठीक है ना, और आते हैं निःशुल्कम च विद्याम ग्रहणन्ति और निःशुल्क विद्या ग्रहण करते हैं, ठीक है ना। अत्र माने यहाँ पर हिंदू विश्वविद्यालय मतलब हिंदू विश्वविद्यालय, संस्कृत विश्वविद्यालय, काशी विद्यापीठ इत्येते मतलब इस नाम के त्रयः विश्वविद्यालयाः सन्ति, मतलब इस नाम के तीन विश्वविद्यालय हैं। येषु नवीनानां प्राचीनानांच ज्ञान विज्ञान विषयाणाम अध्ययनं प्रचलितः, जिनमें नवीन प्राचीन ज्ञान विज्ञान विषयों का अध्ययन चलता रहता है। ठीक है ना, समझ में आया? फिर से एक बार पूरा पैसेज देख लो। वाराणसी में प्राचीन काल से ही घर घर में विद्या की दिव्य ज्योति प्रकाशित होती रही है। आज भी यहाँ संस्कृत वाणी की धारा लगातार प्रवाहित होकर के लोगों का ज्ञान बढ़ाती है। अत्र यानी यहाँ पर अनेकों आचार्य मूर्धन्य विद्वान वैदिक साहित्य के अध्ययन और अध्यापन में लगे रहते हैं। केवल भारतीय ही नहीं अपितु विदेशी लोग भी संस्कृत भाषा के अध्ययन के लिए यहाँ आते हैं और निःशुल्क विद्या ग्रहण करते हैं। यहाँ हिंदू विश्वविद्यालय, संस्कृत विश्वविद्यालय और काशी विद्यापीठ नाम के तीन विश्वविद्यालय हैं, जिनमें नवीन और प्राचीन ज्ञान विज्ञान विषयों का अध्ययन चलता रहता है। ठीक है ना, आगे देखो, आगे क्या है। ऐसा नगरी भारतीय संस्कृतेः संस्कृत भाषायाश्च केंद्रलम केंद्रस्थलम अस्ति। ऐसा नगरी मतलब यह नगरी भारतीय संस्कृति और संस्कृत भाषा का केंद्र स्थल है। भारतीय संस्कृति और संस्कृत भाषा का केंद्र स्थल है। इत एव संस्कृत वांग्मयस्य संस्कृतेश्च आलोकः सर्वत्र प्रसरता। इत एव मतलब यहाँ से ही संस्कृत साहित्य और संस्कृति का, ठीक है ना, संस्कृत साहित्य और संस्कृति का आलोक यानी प्रकाश सब जगह प्रकाशित तो होता है या फैलता है। सर्वतः प्रसरता मतलब फैलता है, ठीक है ना, प्रसारित तो होता है। यहाँ से ही संस्कृत साहित्य और संस्कृति का प्रकाश सभी जगह प्रकाशित होता है। मुगल युवराज दारा शिकोहा, मुगल युवराज दारा शिकोह एक नाम है, ठीक है ना, मुगलों का युवराज था दारा शिकोह। अत्रागत्य मतलब यहाँ आकर के, ठीक है ना, अत्रागत्य मतलब यहाँ आकर के भारतीय दर्शन शास्त्राणाम शास्त्रों का अध्ययन अकरोत्। मुगल युवराज दारा शिकोह यहाँ आकर के भारतीय दर्शन शास्त्रों का अध्ययन किया और उसके बाद क्या किया, सतेषाम ज्ञानेन उनके ज्ञान से तथा प्रभाविता अभवत और भारतीय दर्शन शास्त्रों के ज्ञान से प्रभावित हुआ। यत तेन उपनिषदाम अनुवादा पारसी भाषायाम कारिता, और इसी वजह से, यत तेन मतलब इसी वजह से उसने अपने उपनिषदाम मतलब उपनिषदों का अनुवाद पारसी भाषा में कराया, ठीक है ना, फारसी भाषा में करवाया, ठीक है ना, अपने उपनिषद का अनुवाद पारसी भाषा में करवाया। एक बार फिर से इसको देख लो। यह नगरी भारतीय संस्कृति और संस्कृत भाषा का केंद्र स्थल है। यहाँ से ही संस्कृत साहित्य और संस्कृति का प्रकाश सब जगह फैलता है। मुगल युवराज दारा शिकोह यहाँ आकर के भारतीय दर्शन शास्त्रों का अध्ययन किया और उसके ज्ञान से वो प्रभावित हुआ और इसी वजह से उसने अपने उपनिषदों का अनुवाद फारसी भाषा में करवाया, ठीक है ना। अब देखो, इयं नगरी विविध धर्माणाम संगम स्थली, यह नगरी अलग अलग धर्मों की मिलन का स्थल है। यह नगरी अलग अलग धर्मों के मिलन का स्थल है। संगम स्थली मतलब मिलन का स्थल है। महात्मा बुद्ध, तीर्थंकर पार्श्वनाथ, शंकराचार्य, कबीर, गोस्वामी तुलसीदास और अन्य चा बहुवा मतलब बहुत से महात्मा अत्रागत्य मतलब यहाँ आकर के स्वीयान मतलब अपने विचारान मतलब विचारों को प्रसारयन मतलब फैलाए। महात्मा बुद्ध हो गए, तीर्थंकर हो गए, पार्श्वनाथ हो गए, शंकराचार्य, कबीर, गोस्वामी तुलसीदास और अन्य बहुत से महात्मा यहाँ आकर के अपने विचारों को फैलाए, ठीक है ना। न केवलम दर्शने, केवल दर्शन में ही नहीं, साहित्य धर्म, न केवल दर्शन साहित्य धर्म अपितु कला के क्षेत्र में भी यह नगरी अलग अलग विविधा नाम मतलब अलग अलग कला नाम मतलब कलाओं में, शिल्पानांच मतलब शिल्पों में के कारण लोके विश्रुता मतलब जानी जाती है। देखो ध्यान से समझना, न केवलम दर्शने, केवल दर्शन साहित्य और धर्म में ही नहीं, केवल दर्शन साहित्य और धर्म में ही नहीं अपितु कला के क्षेत्र में भी यह नगरी अलग अलग कलाओं और शिल्पों के कारण, कृत्य मतलब कारण, लोके मतलब संसार में विश्रुता मतलब जानी जाती है, ठीक है ना। अत्रत्याः मतलब यहाँ की कौशेय साटिका मतलब रेशमी साड़ियाँ, यहाँ की रेशमी साड़ियाँ देशे देशे सर्वत्र स्पृहन्ते मतलब देश देश में सभी जगह पसंद की जाती हैं। स्पृहन्ते मतलब स्पर्श की जाती हैं या पसंद की जाती हैं यहाँ की रेशमी साड़ियाँ, ठीक है ना। अब देखो एक बार फिर से इसको देख लो, यह नगरी अलग अलग धर्मों के मिलन की स्थल है। महात्मा बुद्ध, तीर्थंकर पार्श्वनाथ, शंकराचार्य, कबीर, गोस्वामी तुलसीदास अन्य चा बहुत से महात्मा यहाँ आकर के अपने विचारों को फैलाए। केवल दर्शन साहित्य और धर्म में ही नहीं अपितु कला के क्षेत्र में यह नगरी अलग अलग कलाओं शिल्पों के कारण संसार में जानी जाती है। यहाँ की रेशमी साड़ियाँ देश देश में पसंद की जाती हैं। अत्रत्याः प्रस्तर मूर्तयः प्रथिताः मतलब यहाँ की प्रस्तर मूर्तियाँ मतलब पत्थर की मूर्तियाँ प्रथिताः मतलब प्रसिद्ध हैं, ठीक है ना। इयं निजाम प्राचीन परंपराम इदानीमपि परिपालयति, यह आज भी अपनी प्राचीन परंपराओं का पालन करती हैं। यह आज भी अपनी प्राचीन परंपराओं का पालन करती हैं। तथैव गीयते कवि भी, तभी तो कवि लोग गाते हैं। क्या गाते हैं कवि लोग? मंगलम मरणम यत्र विभूतिर्यत्र भूषणम कौपीनम यत्र कौशेयम काशी केनोपमायते। मतलब मंगलम मरणम यत्र, जहाँ पर मरना मंगलकारी होता है। मरणम मतलब मरना, मंगलम मतलब मंगलकारी, यत्र माने जहाँ पर होता है, ठीक है ना। विभूतिर यत्र भूषणम, जहाँ की धूल धारण करना यानी जहाँ की धूल को स्पर्श करना आभूषण धारण करने के समान होता है। विभूति यत्र मतलब विभूति, विभूति मतलब वहाँ की रज जो है, धूल है या कह लो भस्म जो है वहाँ की, ठीक है ना। वहाँ की भस्म जो है, धूल जो है, मिट्टी जो है आभूषण के समान है। कौपीनम यत्र कौशेयम, कौपीनम मतलब लंगोटी ही जहाँ का रेशमी वस्त्र है, ठीक है ना, लंगोटी ही जहाँ का रेशमी वस्त्र है। काशी के नोपमायते, वह काशी, उस काशी की तुलना किसके साथ की जा सकती है, यानी कि उस काशी की तुलना करने योग्य और कोई दूसरी भी जगह नहीं है। तो इस तरीके से आज का ये चैप्टर खत्म होता है। उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। यदि वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कीजिए, चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, ताकि रोजाना की ऐसी वीडियो आप तक सबसे पहले पहुँचेगी।